गुड मॉर्निंग। कल हम लोगों ने Velocity Addition Formula देखा था, रिलेटिविस्टिक अप्रोच, यानी कि जब आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, स्पीड लाइट के आसपास, तो उस कंडीशन में हम वेलोसिटी को कुछ अलग तरीके से जोड़ते हैं। हमने जो कल फार्मूला बताया था उसको एक बार हम यहाँ पे रिवाइज कर दे रहे हैं फिर से। कल हमने ये देखा था कि अगर कोई फ्रेम जो कि स्टेशनरी है, जो कि स्टेशनरी है, एस ये फ्रेम है स्टेशनरी यानी रुका हुआ है, <clears throat> rest में है, और इस फ्रेम में कोई ऑब्जेक्ट अगर मूव कर रहा है इधर you direction से मूव कर रहा है, और इसी ऑब्जेक्ट को मूव करते ऑब्जेक्ट को हम अगर किसी दूसरे फ्रेम में देखें एस डैश जो कि इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है we direction से, तो इसके हिसाब से इसकी वेलोसिटी कुछ और नजर आएगी, वो यूँ होगी u dash is equal to u minus v divided by one minus u v by c square. ये आपका Velocity Addition है रिलेटिव फॉर्म में, relativistic approach. Relativistic approach normally Galilean transformation में यही formula u dash equal to u minus v होता है। गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि क्लासिकल फिजिक्स, क्लासिकल फिजिक्स में दो वेलोसिटी को इस तरह जोड़ते हैं, लेकिन रिलेटिविस्टिक फार्मूला ये होता है। अब कंडीशन को हम चेंज करते हैं और दूसरी कंडीशन में अगर ऑब्जेक्ट आपका बजाय इस फ्रेम में चलने के इस फ्रेम में चले, यानी कि सेम ऑब्जेक्ट है मगर वो जो फ्रेम मूव कर रहा है उसी में अगर चल रहा हो, तो इसका वेलोसिटी you dash होगा। ऐसी कंडीशन में अगर हम यहां से देखेंगे उसकी वेलोसिटी को तो क्या नजर आएगा, यानी कि u observed velocity of particle moving in frame S dash। ऐसी कंडीशन में u is equal to होगा u dash plus v, जहां पर माइनस v था वहां पर प्लस v हो जाएगा, divided by one plus u dash v by c square. ये हमारा होगा सेकेंड केस में, सेकेंड केस। तो फाइनली जो हमारा फार्मूला निकला रिलेटिविस्टिक फॉर्म में Velocity Addition का, वो कुछ इस तरह होगा। <clears throat> The relativistic velocity addition formula, u dash equal to u minus v divided by under root 1 minus, uh, sorry, 1 minus u v by c square when object moves in stationary frame and observed from moving frame. इसी चीज को दूसरे तरीके से देखें, एंड अगर u यहां रखें तो जहां पर माइनस है वहां पर प्लस हो जाएगा, u dash is equal to v by <clears throat> 1 plus u dash v by c square. ये भी सेम फार्मूला है। When object moves in moving frame and observed from rest frame. तो दोनों फार्मूले Velocity Addition के ही फार्मूले हैं और दोनों एक ही चीज को शो करते हैं। जब आपकी वेलोसिटी अप्रोचेस टू सी होती है तो ये दोनों फार्मूले काम करते हैं। लॉरेंट ट्रांसफॉर्मेशन का ये भी एक, अ, एप्लीकेशन है। अब इसका हम रिजल्ट देखते हैं कि इसका मतलब है क्या, इस फार्मूले का मतलब फिजिकली इसका मतलब क्या है और ये आइंस्टाइन के पोस्टुलेट को कैसे फॉलो करता है। Significance of Velocity Addition. चलिए देखते हैं। पहला केस, हमारा जो फार्मूला है u equal to u dash plus v by one plus u dash v by c square, ये फार्मूला है वेलोसिटी एडिशन का। और केसेस स्टडी करते हैं। केस वन, सपोज कीजिए कि अगर आपका पार्टिकल c के वेलोसिटी से चल रहा है, यानी कि if particle moves with speed of light, यानी कि u dash equal to c, तो इसका रिजल्ट क्या होगा इस हिसाब से, u equal to c plus v divided by 1 plus c v by c square. इसको सॉल्व करें अगर तो u equal to c plus v divided by 1 plus v by c। इसको सॉल्व करें, c plus v, ये फैक्टर आ जाएगा c, c plus v, इसको सॉल्व करें तो ये कट जाएगा और आंसर आएगा c। यानी कि अगर आप किसी वेलोसिटी में c जोड़ते हैं तो इस फॉर्मूले के हिसाब से आंसर आपका c आएगा, c से ज़्यादा नहीं आएगा। यानी कि no any particle can move faster than light, जो कि आइंस्टीन के हिसाब से बिल्कुल सही है कि किसी भी चीज़ की वेलोसिटी c से ज़्यादा नहीं हो सकती। अगर आप c में कुछ जोड़ेंगे तो भी आंसर c ही आएगा। यहीं पर गलती किया था माइकलसन मोर्ले ने, उन्होंने c plus we और c minus we कर दिया था, जिससे उनका रिजल्ट निगेटिव आया था। इस हिसाब से अगर आप c में किसी चीज़ को भी जोड़ते हैं तो आंसर आपका c ही आएगा। तो लाइट की स्पीड जो होती है वो अल्टीमेट होती है, उससे ज़्यादा पॉसिबल नहीं है। दूसरा केस देखते हैं इसी फॉर्मूले पे। सेकेंड केस में, case two, if u dash equal to c and v equal to c, यानी कि जो पार्टिकल है उसकी वेलोसिटी c है और जो फ्रेम है उसकी वेलोसिटी c है। उस कंडीशन में क्या होगा, u equal to c plus c divided by 1 plus c square by c square, यानी कि ये टू सी हो गया और डिवाइडेड बाई टू, आंसर आएगा c। तो किसी भी कंडीशन में आपकी वेलोसिटी जो आएगी वो c से ज़्यादा नहीं आएगी, संभव ही नहीं है कि किसी की वेलोसिटी c से ज़्यादा आ जाए। तो ये एडिशन फार्मूला आइंस्टाइन के पोस्टुलेट को बिल्कुल सही साबित करता है।
और इसी फॉर्मूले पे कुछ न्यूमेरिकल्स जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो हम बताने जा रहे हैं। This formula shows that speed of light is ultimate velocity of, of ultimate velocity in nature and nothing can be added or subtracted from speed of light. Speed of light यानी कि लाइट की स्पीड में आप ना तो कुछ जोड़ सकते हैं और ना ही कुछ घटा सकते हैं। लाइट की स्पीड अल्टीमेट होती है, उससे आप किसी की तुलना नहीं कर सकते। माइकलसन मोर्ले ने यही तुलना की थी, उन्होंने c प्लस we कर दिया था और c माइनस we कर दिया था, जिससे उनका रिजल्ट निगेटिव आ गया था। आइंस्टाइन ने कहा कि आप इसमें कुछ नहीं जोड़ सकते, कुछ नहीं घटा सकते हैं। तो अब हम इस, इसी फार्मूले पे जो फार्मूला हमारा है उस पर कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। Numericals on velocity addition formula. हम यहाँ फार्मूला लिख दें, u equal to u dash plus v 1 plus u dash v by c square. ये Velocity Addition Formula है और इसी पे कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। Question number 1, two particles came towards each other, each other, दो पार्टिकल जो एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, each other with speed 0.7 c। दोनों की स्पीड 0.7 c है और दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं। What is the, what is their relative speed. यानी कि इसको इस तरह समझें, सोल्यूशन एक पार्टिकल है ए और दूसरा पार्टिकल है बी, ये इधर आ रहा है पॉइंट सेवन सी से और ये इधर आ रहा है पॉइंट सेवन सी से। तो अगर इसको क्लासिकली देखा जाए, क्लासिकल मेथड से, तो इसका आंसर कुछ इस तरह होगा। जो रिलेटिव इसकी स्पीड होगी u equal to U one plus U two मान लिया, तो दोनों अपोजिट में है तो U one plus U two यानी कि point seven C plus point seven C यानी कि वन पॉइंट फोर सी, जो कि सी से ज़्यादा है। <clears throat> इसीलिए ये फार्मूला लागू नहीं होगा क्योंकि इसकी स्पीड सेवन सी से सी से ज़्यादा आ गई, ये आ गया। तो इसलिए ऐसे कंडीशन में हम इस फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। Applying relativistic velocity addition formula, u equal to एक की वेलोसिटी पॉइंट सेवन सी है, दूसरे की वेलोसिटी पॉइंट सेवन सी है, divided by one plus point seven c into point seven c by c square. इसको सॉल्व करें, ये one point four c divided by one plus c square cancel हो जाएगा पॉइंट फोर नाइन, यानी कि one point four divided by one point four nine c, जो कि इसका आंसर आएगा पॉइंट नाइन थ्री सी, जो कि लेस देन सी है। तो रिलेटिविस्टिक के फॉर्म में वेलोसिटी हमेशा सी से कम आएगी इस फार्मूले से। इस पर दूसरा क्वेश्चन, An observer, एक ऑब्जर्वर है जो कि observe a radioactive atom, radioactive atom को ऑब्जर्व कर रहा है, moving with a velocity of <coughs> 0.25 c. The atom, the atom emits a beta particle which has a velocity of 0.9 c. What is the, what is the velocity of beta particle? Velocity of beta particle as observed by observer. Solution. अगर इस क्वेश्चन को नॉर्मली किया जाए, जैसा कि गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन किया, तो according to Galilean transformation, Galilean transformation जो u होगा वो u dash plus v होगा, और यहाँ पर ये पॉइंट नाइन सी है और ये पॉइंट टू फाइव सी है, टू फाइव सी। तो इसका आंसर कुछ इस तरह आएगा, वन पॉइंट वन फाइव सी, जो कि नॉट पॉसिबल है। ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसकी वैल्यू सी से ज़्यादा हो गई। तो ऐसी कंडीशन में हम फार्मूले को चेंज करेंगे और ये फार्मूला यूज करेंगे। Applying velocity addition formula, U equal to U dash plus V upon one plus U dash V by C square, point nine C plus point two five C divided by one plus point nine C into point two five C by C square. ये आपका आएगा one point one five C divided by one plus C square cancel हो जाएगा और पॉइंट नाइन और पॉइंट टू फाइव को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो इसका आंसर आएगा पॉइंट टू टू फाइव, यानी कि one point one five divided by one point two two five C या पॉइंट नाइन फोर सी। तो अगर हम रिलेटिविस्टिक फॉर्म में इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे तो हमेशा हमें आउटपुट जो वेलोसिटी मिलेगी वो सी से कम मिलेगी। नेक्स्ट टॉपिक जो इस यूनिट का है, जिसका नाम मास वेरिएशन विद स्पीड है, एक्चुअली में ये बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये न्यूटन्स के जो लॉ हैं मैकेनिक्स के, उसको डिनाई करता है। क्लासिकल मैकेनिक्स में, क्लासिकल मैकेनिक्स की अगर हम बात करें जिसमें न्यूटोनियन फिजिक्स लगता है, मास वेरिएशन विद वेलोसिटी। अगर हम क्लासिकल मैकेनिक्स की बात करें जहाँ पे कि न्यूटन का फिजिक्स काम करता है, न्यूटोनियन लॉ, उसमें यह कहा जाता है कि मास हमारा कभी चेंज नहीं होता, मास कांस्टेंट रहता है। तो अगर हम न्यूटन की बात करें, the second law of Newton's mechanics, उसमें यह कहा जाता है कि फोर्स जो होता है वो rate of change of momentum होता है। Force is equal to rate of change of momentum. उस कंडीशन में d by D T और मोमेंटम की जगह हम एम वी रख दें, मास इंटू वेलोसिटी, न्यूटोनियन के हिसाब से mass is always constant in classical physics, यानी कि मास हमारा कभी चेंज नहीं होता न्यूटन के हिसाब से, न्यूटोनियन फिजिक्स के हिसाब से। उस कंडीशन में हम मास को इस इक्वेशन से बाहर ले लेते हैं, मास एम बाहर आ जाएगा, dv by D T यानी m इंटू ए। ये आपका सेकेंड लॉ इक्वेशन है और वो तब है जब आपका मास वेरी न करता हो। अभी हमने देखा कि length and time both changes due to high speed. तो जाहिर सी बात है कि अगर बहुत ज़्यादा स्पीड है और उसमें लेंथ और टाइम तक चेंज हो जा रहा है तो मास पर भी कुछ ना कुछ इफेक्ट पड़ेगा। तो आइंस्टाइन ने या लॉरेंट के ट्रांसफॉर्मेशन से या आइंस्टाइन के हिसाब से mass is also changes with respect to velocity. अगर हम किसी चीज़ की वेलोसिटी बढ़ा दें किसी ऑब्जेक्ट की तो उसका मास भी चेंज हो सकता है। पहली बार ये कॉन्सेप्ट आया आइंस्टाइन के हिसाब से कि mass m, mass also vary with respect to velocity. और ये भी कहा गया कि मास हमेशा इंक्रीज करेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ये ऑब्जेक्ट जो मेरे हाथ में है, इस ऑब्जेक्ट का वेट इमेजिन कीजिए कि इसका वेट वन के जी है। वन के जी का हमने एक स्टोन लिया और इसको नॉर्मली ऐसे फेंक दिया तो इसके मास में कोई चेंज नहीं आएगा। लेकिन अगर हम इसी ऑब्जेक्ट को काफ़ी हाई स्पीड से फेंकें, अगर हम इसी मास को ऑलमोस्ट सी के आसपास फेंकें तो इसका मास बढ़, बढ़ जाएगा, ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा और वो इस फार्मूले से बढ़ेगा m is equal to m zero by under root one minus v square by c square. यानी कि हमेशा v की वैल्यू कम होती है तो m is always greater than m zero. M zero जो है, m zero rest mass है, यानी कि इस समय जो मेरे हाथ में है इसमें जो मास इसका होगा वो रेस्ट मास है। और अगर हम इस चीज़ को फेंके काफ़ी स्पीड से तो इसका जो मास चेंज होकर आएगा वो हमारा m होगा, वो रिलेटिविस्टिक मास होगा और जिसकी वैल्यू हमेशा रेस्ट मास से ज़्यादा होगी। <clears throat> तो हो सकता है कि जो मेरे हाथ में ऑब्जेक्ट है उसका मास अगर एक किलोग्राम है, इसको हम फेंकें तेज़ी से तो इसका मास बढ़ के दो केजी भी हो सकता है या थ्री केजी भी हो सकता है। ये डिपेंड करेगा कि हम इसको किस स्पीड से भेज रहे हैं। अगर हमने मान लिया कि इसको हम फेंकें, तेज़ी तेज़ी से फेंकें वेरी फास्ट, और इसकी स्पीड हम v बराबर c कर दें, इमेजिन कीजिए <clears throat> v बराबर c, ऐसी कंडीशन में m की वैल्यू जो आएगी वो m zero by zero यानी कि इनफाइनाइट। इसका मतलब कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को लें और स्पीड ऑफ लाइट से फेंक दें तो उसका मास बढ़ के इनफाइनाइट हो जाएगा। <coughs> तो ये फार्मूला मास वेरिएशन फार्मूला है और इसका डेरिवेशन बेहद इंपॉर्टेंट है। ये डिराइव ये आया कहाँ से, ये कैसे डिराइव हुआ, हम लोग इसको जानने की कोशिश करेंगे। The mass increases by a factor of 1 by under root 1 minus v square by c square when projected with relativistic speed. अगर हम इसकी स्पीड बहुत बढ़ा दें तो ये मास हमारा इतना टाइम इंक्रीज कर जाएगा, यानी कि फार्मूला जो होगा m is equal to m zero by under root one minus v square by c square. ये मास वेरिएशन फार्मूला है, मास वेरिएशन फार्मूला, <clears throat> जहां की m is rest mass, यानी कि जब आपका मास मूव नहीं कर रहा है तब, और m relativistic मास मास जब आपका मास मूव कर रहा है। इस कंडीशन में ये फार्मूला कैसे ड्राइव हुआ, इसको हम कैसे ड्राइव करेंगे, इस चीज को हम <clears throat> next इस चीज को हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। और ये काफ़ी लंबा भी है अपने आप में, और इसमें कई कई ढेर सारे ट्रिक्स भी हैं, और ये आमतौर पे इस बात को प्रूफ करता है कि this formula also show that no any particle can move faster than light. तो इस फार्मूले को हम कल ड्राइव करेंगे। धन्यवाद।